Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बहुत ही अच्छी रेसिपी लेकर आई हूँ मिक्स वेज की, जो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि मेरे बच्चों को भी ये बहुत ज़्यादा पसंद है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, मेरी फैमिली में भी ये सबको बहुत पसंद है। और इसमें बहुत अच्छी अच्छी सब्जियाँ मैंने ऐड की हैं, जो आपके बच्चों के हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी हैं। और वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए मैंने सबसे पहले लिया है चार बड़े साइज़ का आलू, जिसको मैंने अच्छे से धो करके कट कर लिया है। और उसके बाद मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का बैगन, उसको भी मैंने अच्छे से धो करके कट कर लिया है। फिर लेना है एक बड़ा शिमला मिर्च, जिसको भी अच्छे से धो करके छोटे छोटे पीसेस में मैंने कट कर लिया है। फिर मैंने दो बड़े साइज़ का टमाटर लिया है, इसको भी मैंने अच्छे से धो करके कट कर लिया है। और उसके बाद मैंने दो चुटकी मेथी लिया है और एक बड़े लाल मिर्च को छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लिया है। और एक छोटे साइज़ का मैंने प्याज लिया है, जिसको पतले पतले स्लाइसेस में मैंने कट कर लिया है। और ये है इसका सीक्रेट मसाला, जिससे इस सब्ज़ी का टेस्ट दुगना हो जाता है। ये है सौंफ और कलौंजी का पाउडर, जो मैं स्टोर करके रख लेती हूँ बना करके। इसको बहुत ज़्यादा महीन भी नहीं पीसना होता है, बस इतना काफ़ी है। इसको मैं स्टोर करके रखती हूँ हमेशा। अगर आपको इसको बना कर रखना है तो आपको दो चम्मच सौंफ में सिर्फ आधा चम्मच कलौंजी मिलाना है और बस इसी तरह से हल्का दरदरा पीस कर आप रख सकती हैं। आप चाहें तो इसमें गाजर है या मटर है या पत्ता गोभी है या और कोई सी भी सब्ज़ी आप इसमें ऐड कर सकती हैं। अब मैं सब्ज़ी को बनाना स्टार्ट करती हूँ। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस सब्ज़ी बनके तैयार होती है ये। अब मैं कुकर को हाई फ्लेम पे रख रही हूँ और इसको थोड़ी देर के लिए हीट होने दे रही हूँ और फिर मैं इसमें चार चम्मच तेल में ऐड कर रही हूँ। मैंने इसमें सरसों का तेल लिया है, क्योंकि सरसों के तेल में बहुत ही अच्छा सौंधापन होता है, जिसकी वजह से ये सब्ज़ी और टेस्टी लगती है। और इस सरसों का तेल आप लीजिएगा तो उसको बहुत अच्छे से आप पका लीजिएगा, जब उसमें एकदम धुआं निकलने लगे फिर उसके ही बाद उसमें कुछ ऐड करना है, वरना उसमें तेल के कच्चेपन की स्मेल आती रहेगी जो कि अच्छी नहीं लगेगी। मैं तेल को अच्छे से पका रही हूँ। ये देखिए हल्का हल्का धुआं निकलने लगा है। और इसी तरह से आपको भी करना है, जब अच्छे से तेल से धुआं निकलने लगे उसके बाद मैं इसमें मेथी और मिर्च जो मैंने तोड़ के रखी थी मैं उसको ऐड कर रही हूँ। इसको हल्का सा फ्राई करना है, बस ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। उसके बाद इसमें प्याज ऐड कर देनी है और फ्लेम भी थोड़ा सा लो कर देना है, मीडियम फ्लेम पे कर लेना है।
प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। इसको चलाते रहना है जिससे कि प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए, लेकिन ये जले ना। और फ्लेम को मैं थोड़ा सा और हाई कर रही हूँ। अब प्याज गोल्डन ब्राउन होने लगी है। ये आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन हो चुकी है प्याज। और अब मैं इसमें आलू ऐड कर रही हूँ। आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि आपको इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। और नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जितना भी आप तीखा खाते हो तो ज़्यादा ले सकते हैं। आलू को थोड़ा सा मैं फ्राई कर रही हूँ। थोड़ी देर इसको चलाने के बाद मैं इसमें शिमला मिर्च को ऐड कर रही हूँ। शिमला मिर्च को ऐड करने के बाद मैं इसमें बैगन को भी ऐड कर रही हूँ। टमाटर को भी मैं नहीं डाल रही हूँ। इसको पहले अच्छे से फ्राई कर लेना, क्योंकि टमाटर अगर हम तुरंत डाल देंगे तो टमाटर अपना पानी छोड़ देगा और ये अच्छे से फ्राई नहीं होगी तो सब्ज़ी में उतना ज़्यादा सौंधापन नहीं आएगा। टमाटर अगर बाद में डालेंगे तो ये ज़्यादा टेस्टी लगेगी। इन सारी सब्जियों को मैं थोड़ी देर तक फ्राई कर रही हूँ। इसको अच्छे से चलाते रहना कि अच्छे से फ्राई हो जाए। अब ये फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसमें टमाटर ऐड कर रही हूँ। टमाटर को ऐड करने के बाद भी इसको थोड़ी देर के लिए इसको चलाते हुए पकाना है। टमाटर भी थोड़ा सा फ्राई हो जाए। अब मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ, जो कि आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और फिर मैं पिसी हुई लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, जो आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसको थोड़ी देर चला रही हूँ मैं, इसको मिक्स कर लूँ अच्छे से। और उसके बाद जो कलौंजी और सौंफ का पाउडर मैंने आपको दिखाया था, उसको एक चम्मच, एक टेबल स्पून में ऐड कर रही हूँ। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसमें, इस सब्ज़ी में स्मेल बहुत ही अच्छी आती है इस मसाले की वजह से। और इसको फिर थोड़ी देर तक इसको चलाते हुए इसको भून लेना है। अब मैं कुकर का ढक्कन बंद कर रही हूँ और इसको एक सीटी आने तक हमें तेज़ आंच पे ही रखना है। इसकी फ्लेम मैं हाई कर रही हूँ।
और जब एक सीटी आ जाएगी तो उसके बाद हमको इसको लो फ्लेम पे कर देना है। एक सीटी आ चुकी है और इसको अब मैं लो फ्लेम पे कर रही हूँ। और लो फ्लेम पे भी एक सीटी आने देना है। एक सीटी आ चुकी है अब और अब इसका फ्लेम मैं ऑफ़ कर रही हूँ। और कुकर का प्रेशर निकलने तक हमको ऐसे ही रख, छोड़ देना है। और अब कुकर का प्रेशर निकल चुका है, हम इसको खोल के देखते हैं। हमारी सब्ज़ी तैयार है, लेकिन हमें इसको थोड़ा सा भूनना पड़ेगा, क्योंकि मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया था। लेकिन जो सब सब्ज़ियाँ होती हैं, खासकर टमाटर, वो अपना पानी छोड़ता है। इस वजह से इसमें आप देख सकते हैं कितना सा पानी आ गया है। इसको थोड़ी देर के लिए भूनते हुए पानी को जला देना है, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। इसको थोड़ी देर तक मैं भून के पकाऊंगी ताकि इसका पानी जल जाए और ये बहुत ही सौंधी सौंधी सब्ज़ी बनके तैयार होती है। और अब पानी लगभग जल चुका है और मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर रही हूँ। हरा धनिया डालने से सब्ज़ी का टेस्ट और बढ़ जाता है और थोड़ा सा हरा धनिया मैं बचा कर रख रही हूँ बाद में गार्निशिंग के लिए। और इसको थोड़ी देर तक भून लेते हैं ताकि इसका पानी भी जल जाए और हरे धनिया का टेस्ट सब्ज़ी में अच्छे से आ जाए। आप ये सब्ज़ी अपने बच्चे को बनाकर ज़रूर खिलाइएगा और आप खुद भी खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसमें कोई भी सब्ज़ी आप ऐड कर सकती हैं जो आपके बच्चे को पसंद हो तो ये बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है।
अब सब्ज़ी एकदम तैयार है, मैं इसको सर्व करके दिखाती हूँ। इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा हरा धनिया डालती हूँ और यही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी तैयार है। और इस रेसिपी को टेस्ट ज़रूर करिएगा, पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।